अब इन व्यवस्थाओं के पूरे क्रम में, सुधार के पूरे क्रम में फिर से नरसिम्हन समिति द्वितीय गठित कर दी गई। नरसिम्हन समिति द्वितीय उन्नीस में गठित की गई और लगातार प्रयास किए जाते रहे कि पिछले जिन सुझावों को ध्यान में रखते हुए जो भी कार्य किए गए, जिनको अपनाया गया, उसके बावजूद भी जिन जिन क्षेत्रों में अभी तक कमियाँ रह गई उनमें सुधार लाया जा सके। तो यहाँ पर हमने देखा कि बहुत सारे सुधारात्मक कदम उन्नीस सौ इक्यानवे में भी जब नरसिम्हन समिति का गठन हुआ था तो वहाँ पर भी उठाए गए थे। बहुत सारे सुझावों को सरकार ने स्वीकार किया, लेकिन फिर भी अब जो क्षेत्र बच गए उस पर कार्य किया जाना था। और दूसरी एक बात यह कि इन सुधारों की जो समीक्षा है और इसी को ध्यान में रखते हुए आ, सरकार ने 26 दिसंबर उन्नीस को द्वितीय नरसिम्हन समिति के का गठन किया। और यहाँ पर देखा जाए तो श्री नरसिम्हन जी की समिति के द्वारा जो अध्यक्षता में जो समिति गठित की गई, कहीं ना कहीं उसका भी कार्य कुल मिलाकर बैंकिंग प्रणाली में सुधार लाना ही था, बैंकिंग व्यवस्था का सुचारू संचालन ही था। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए, कुछ कार्यों को ध्यान में रखते हुए अपने सुझाव प्रस्तुत किए। कौन-कौन से कार्य थे जिनको दृष्टिगत रखते हुए उन्होंने अपनी सिफारिशें सरकार के समक्ष प्रस्तुत की। तो सबसे पहला कार्य इन्होंने बैंकिंग नीति को सुदृढ़ बनाना, एक मजबूती लाना था। बार-बार बहुत सारी जो बैंकिंग इकाइयाँ रुग्ण पड़ी हुई थी, बीमार पड़ी हुई थी, बंद होती जा रही थी, उनको कहीं ना कहीं सबल बनाना या वित्तीय रूप से उनको मजबूती प्रदान करना था। दूसरा इसका जो महत्वपूर्ण कार्य इन्होंने ध्यान में रखा वो था तकनीकी परिवर्तन इसमें किया जाए, अच्छी टेक्नोलॉजी इसमें लागू की जाए। जैसे कि पहले भी उन्होंने बात कही कि यंत्रीकृत व्यवस्था अपनाई जाए, कंप्यूटरीकृत व्यवस्था अपनाई जाए, जो अपनाई जाए और मानव संसाधन जो है उनको अपडेट किया जाए। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखा गया। साथ में इन्होंने कहा कि बैंकिंग प्रणाली को सुदृढ़ बनाने के लिए जो व्यापक प्रयास हो सकते हैं सरकार के द्वारा और बैंकिंग अधिकारी और कर्मचारियों के द्वारा, इनको संयुक्त रूप से मिलजुल कर कार्य करने की ज़रूरत है। तो इन सभी कार्यों को दृष्टिगत रखते हुए इन्होंने 22 अप्रैल उन्नीस को अपनी रिपोर्ट जो थी वो सरकार के समक्ष प्रस्तुत की। अब इन्होंने अपनी रिपोर्ट में कौन-कौन से सुझाव प्रस्तुत किए, इस पर एक नज़र डालें तो यहाँ नरसिम्हन समिति द्वितीय में सबसे पहला जो इन्होंने सुझाव प्रस्तुत किया वो ये रहा कि सार्वजनिक क्षेत्र में जो है बैंकिंग का एक त्रिस्तरीय ढांचा निर्मित किया जाए और उसके अकॉर्डिंग कार्य किया जाए। तो क्या थी इस त्रिस्तरीय ढांचे की व्यवस्था, इस पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि दो या तीन अंतर्राष्ट्रीय स्तर के बैंक हो, साथ में आठ से दस जो है वो राष्ट्रीय स्तर के बैंक हो और तीसरी व्यवस्था के अंतर्गत माना कि कुछ स्थानीय बैंक भी होने चाहिए। तो ये त्रिस्तरीय ढांचा को बनाकर फिर बैंकिंग व्यवस्था को आगे बढ़ाया जाए। दूसरा इन्होंने कहा कि त्रिस्तरीय बैंकिंग ढांचे के लिए बैंकों का जो पारस्परिक विलय है, एक दूसरे बैंक में जो मर्ज करने की जो प्रक्रिया है उस पर सरकार को संस्तुति दी जानी चाहिए, अपनी सहमति दी जानी चाहिए। और साथ में कमज़ोर बैंक जो है उनके लिए समिति द्वारा सीमित व्यवसाय अपनाने की व्यवस्था की जानी चाहिए कि वो अपना जो कार्य क्षेत्र है उसको थोड़ा सीमित रखे, बहुत ज़्यादा प्रसारित उसको ना करे। और अगर फिर भी इसमें किसी प्रकार की कोई विफलता आती है तो फिर उसको ऐसे बैंकों को फिर बंद कर दिया जाना चाहिए, ऐसे उन्होंने सुझाव रखे। साथ में हमने देखा कि इसमें तीसरे स्तर के जो स्थानीय बैंक का कार्य क्षेत्र जो राज्य या जिले के समूह तक ही केवल सीमित रखने की बात कही गई। तीसरे स्तर में हमने यहाँ पे देखा था कि वो बैंक है जो स्थानीय बैंक है तो बहुत ज़्यादा ये अपने कार्य क्षेत्र को न बढ़ाकर एक जिले, एक स्थान तक ही सीमित रखे, ये बात कही गई। वैसे ही इन्होंने एक सुझाव ये भी प्रस्तुत किया कि आरबीआई एक्ट और बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के साथ साथ जो नेशनलाइजेशन एक्ट है और एसबीआई एक्ट है, ये सब भी लागू किए जाने चाहिए, इसकी भी समीक्षा इन्होंने की। आ, साथ ही बैंकों का जो कंप्यूटरीकरण था, जिसकी जो बात थी वो उन्नीस सौ इक्यानवे से ही की जाती रही। नरसिम्हन समिति प्रथम का जब गठन हुआ वहाँ से ही ये व्यवस्था लागू की जाने की होने की बात की जाती रही, तो उसको और अधिक सबल या और अधिक व्यापक बनाने के प्रयास पर इस समिति ने बल दिया। साथ ही साथ तो ये जो संपत्तियां हैं इनको ये माना गया है कि बैंक इनको अधिग्रहण करे और इनका अधिग्रहण करने के लिए एक अलग से एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन फंड की स्थापना कर दी जाए, ताकि जब इन परिसंपत्तियों का फिर से क्रय विक्रय किया जाए, ज़रूरत पड़ने पर इनको जब खरीदा जाए तो ऐसी दशा में वित्तीय व्यवस्था में बहुत ज़्यादा भार ना पड़े। साथ ही साथ इन्होंने माना कि पूंजी की पर्याप्तता जो है उसके लिए पूंजी पर्याप्तता अनुपात में वृद्धि की जानी चाहिए। एक सुझाव इन्होंने ये भी दिया कि कर्मचारियों की अगर संख्या अधिक है, जैसे हमने देखा कि कई बार जब बहुत अच्छे तरीके से बहुत अच्छी प्रक्रिया को ध्यान में रखते हुए मानव संसाधन की व्यवस्था नहीं की जाती है तो अनुपातिक जो यहाँ पर कर्मचारियों की संख्या रहती है वो बहुत गलत हो जाती है। किसी बैंकों में बहुत ज़्यादा कर्मचारी अधिकारी होते हैं, कहीं बहुत कम होते हैं, कर्मचारियों का अभाव रहता है। तो ये सारी व्यवस्था में सुधार लाने के लिए एक बात कही कि बहुत अधिक अगर कर्मचारियों अधिकारियों की संख्या है तो स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति की योजना यहाँ पर लागू की जानी चाहिए। अब यहाँ पर इन्होंने अपने सुझाव तो प्रस्तुत किए, लेकिन सरकार ने किन किन सुझावों को अपनाया और कौन-कौन से प्रयास किए गए, आइए इस पर बिंदुवार एक नजर डालें।
नरसिम्हन समिति द्वितीय में सरकार द्वारा अपनाए गए उपाय। नरसिम्हन समिति उन्नीस की सिफारिशों पर सरकार ने विचार करते हुए अनेक घोषणाएँ की, जिनमें प्रमुख निम्न है। पहला, ऋण वसूली न्यायाधिकरणों को अधिक सुदृढ़ करना। दूसरा, बहुत अधिक अनुत्पादकीय परिसंपत्तियों वाले बैंकों की बकाया राशि की वसूली के लिए प्रयोग के आधार पर परिसंपत्ति पुनर्रचना कंपनियों की स्थापना करना। तीसरा, बैंकों के पूंजी पर्याप्तता अनुपात के तत्कालीन 8 प्रतिशत अनुपात को वर्ष 2000 मार्च के अंत में बढ़ाकर 9 प्रतिशत और उसके बाद पुनः बढ़ाकर 10 प्रतिशत करना। एक विशेषज्ञ समूह गठित करना जो बैंकिंग कानूनों में इस प्रकार संशोधन प्रस्तावित करे जो बैंकिंग क्षेत्र में सुधार एवं आधुनिकीकरण के लिए मार्ग प्रशस्त करे।
बैंकिंग व्यवस्था के सुधार के इन्हीं प्रयासों में आगे एक और समिति का गठन किया गया जिसे वर्मा समिति का नाम दिया गया। वर्मा समिति के बारे में हम जानें तो सार्वजनिक क्षेत्र में जो कमजोर बैंक है उनकी पुनर्स्थापना करने के लिए या फिर उनमें जो कमियां हैं उनको दूर करने के लिए या ऐसे बैंक जिनकी जो सुचारू रूप से संचालन नहीं कर पा रहे हैं उनकी व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए और बैंक से संबंधित बहुत सारी ऐसी समस्याओं के निराकरण के लिए वर्मा समिति की स्थापना की गई। वर्मा समिति पर एक नज़र डालें तो रिजर्व बैंक ने एम एस वर्मा की अध्यक्षता में वर्मा समिति का गठन किया और इन्होंने अपनी सिफारिश 4 अक्टूबर 1999 को प्रस्तुत की। आइए वर्मा समिति की सिफारिशों पर एक नज़र डालें तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि कमजोर बैंक जो थे उनकी व्यवस्था दुरुस्त करने और उनको शक्तिशाली बनाने के क्षेत्र में कुछ सुझाव दिए गए, जिनमें कुछ प्रमुख सुझाव थे कि यूको बैंक या इंडियन बैंक और या यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया, ये जो बैंक है इनकी व्यवस्था में सुधार लाने के लिए एक ऐसी व्यूह रचना, एक ऐसी स्ट्रेटेजी बनाई जाए जिससे इन बैंकों की जो कमजोरियां हैं उनको धीरे-धीरे करके एक तो दूर किया जाए और दो बातों का इसमें ध्यान रखा गया कि कुछ ऐसी व्यूह रचना बनाई जाए कि इन बैंकों की लाभप्रदता जो है उसको बढ़ाया जा सके और अतिरिक्त जो लागतें हैं उनको कम किया जा सके। तो ये एक प्रमुख सुझाव था कमजोर बैंकों के क्षेत्र में।
दूसरा यहाँ हम देखते हैं कि इसके लिए जो दो उद्देश्य निर्धारित किए गए कि एक तो लाभप्रदता को अधिक करना है और दूसरा इनकी जो लागतें हैं उसको कम करना है। तो इसके लिए इन्होंने जो इनके कामकाज के तौर तरीके हैं उसमें एक तो सुधार लाने की बात कही। दूसरा ये कहा गया कि लागत को कम करने के लिए बैंक जो अलाभकारी व्यवसाय कर रही है यानी बहुत सारे ऐसे कार्य कर रही है जिसमें जो बैंकिंग से संबंधित कार्य तो है लेकिन एक्सपेक्टेड जो लाभ है वो नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसे कार्यों को समाप्त कर दिया जाना चाहिए। अब साथ ही साथ समिति ने ये विचार भी प्रस्तुत किया कि निजी क्षेत्र के जो बैंक है जिन्होंने आधुनिकीकरण को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे कंप्यूटरीकृत यंत्रों का प्रयोग किया, अपने जो उनके ह्यूमन रिसोर्सेस है, मानव संसाधन जो है उनको ट्रेंड किया, तो उनको फॉलो करते हुए, उनको देखते हुए इनको भी ये जो कमज़ोर बैंक है उनको भी अपनी व्यवस्था में सुधार लाने की ज़रूरत है। तो ये उनको देखकर उनके हिसाब से क्या उन्होंने परिवर्तन लाया है, कैसे उन्होंने अपने आप को आधुनिक किया है, इस व्यवस्था पर भी एक नज़र डालने की उन्होंने ज़रूरत महसूस की। और साथ में जबकि सार्वजनिक क्षेत्र के जो बैंक हैं उनमें अगर आधुनिकीकरण या यंत्रीकरण के लिए अगर ज़रूरत पड़े तो बाहर की किसी एजेंसी से हेल्प ले सकते हैं, ये बात उन्होंने कही। अब अगर हम बात करें कि यूको बैंक, इंडियन बैंक और आ, साथ में हम बात कर रहे थे कि UTI United Trust of India की, तो ये आ, जो बैंक थे इनके बारे में कहा गया कि 50 लाख रुपए से अधिक के इनके जो परिसंपत्तियां हैं उनको एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन फंड के द्वारा उनको हस्तगत करने की बात कही गई। आ, साथ ही साथ इन्होंने ये भी सुझाव दिया कि समिति के जो कार्य कर्मचारी हैं उनकी जो संख्या है वो लगभग 30 से 35 प्रतिशत जो है उसमें कमी की जा सकती है। और प्रारंभ में अगर चाहे तो कम से कम 25 प्रतिशत तक तो कर्मचारियों की जो संख्या है उसको कम कर सकते हैं, क्योंकि पूरा का पूरा इनका जो फोकस था वो ये था कि ला, लाभ को बढ़ाना है और कहीं ना कहीं अगर लागतें ज़्यादा आ रही हैं किसी चीज़ में तो लागत को कम करना है। तो इन सब बिंदुओं को अपना कर हो सकता है कि लाभ को बढ़ा के लागत को कम किया जा सके। अब अगर हम बात करें कि बैंकिंग क्षेत्र में सुधार क्या है, तो सुधार के लिए हमने यहाँ पे देखा कि 90 के दशक में अभी तक हमने जिन सुधारों की बात करी, चाहे वो नरसिम्हन समिति की हो या वर्मा समिति की, सभी समितियों ने अपना जो फोकस रखा वो ये रखा कि बैंक की जो पूरी की पूरी कार्य प्रणाली है उसको दुरुस्त किया जाए, बैंकिंग व्यवस्था में सुधार ला जाए। तो कुल मिलाकर अगर हम 90 के दशक में बैंकिंग व्यवस्था में क्या सुधार आए इस पर एक नज़र डालें तो हम यहाँ देखते हैं कि वैधानिक तरलता अनुपात में काफ़ी परिवर्तन आया। जब हम बात करते हैं कि लीगल एक जो रेशियो होना चाहिए लिक्विड का कैश का, जो कैश के रूप में हमारे पास जो संपत्ति है तो उसके अनुपात की अगर हम बात करें तो वैधानिक तरलता अनुपात जो कि 38.5 के ऊँचे स्तर पर था, इसको फिर धीरे धीरे कम करते हुए नवंबर में नवंबर 2008 में 24 परसेंट तक कर दिया गया। वैसे ही दूसरे बिंदु पर हम नज़र डालें कि तरल कोष अनुपात की तो तरल कोष अनुपात जहाँ टेन परसेंट के ऊँचे स्तर पर था, वहाँ उसको कम करने की प्रक्रिया कम से कम, क्योंकि कम करने की बात कही जा रही थी सभी समितियों के द्वारा तो कम करने की एक प्रक्रिया जो है वो नब्बे के दशक के जो बैंकिंग सुधार व्यवस्थाएँ थी उनके अंतर्गत प्रारंभ की गई। और साथ ही साथ ब्याज के स्तरों में कटौती की बात करें तो यहाँ पर ब्याज दरों में जो कटौती थी वो धीरे धीरे कम की गई और बहुत सारे जो अलग अलग स्तर के जो ब्याज दरें थी उनकी जो संख्या थी उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में उसे भी 20 से घटाकर फिर दो कर दी गई। साथ ही साथ इसी सुधार व्यवस्था के तहत उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जो ब्याज दरें थी उनमें किस प्रकार के परिवर्तन आए, किस तरह से वो घटी, क्या महत्वपूर्ण परिवर्तन ब्याज दरों में किए गए, आइए इस पर बिंदुवार एक नज़र डालें।
सन उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद ब्याज दरों में किए गए महत्वपूर्ण परिवर्तन। पहला, व्यापारिक बैंकों की सावधि जमा पर ब्याज दरें अनियंत्रित कर दी गई। दूसरा, स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया एवं अन्य व्यापारिक बैंकों की प्रमुख उधार दर को दो लाख रुपए से अधिक के अग्रिमों पर कम कर दी गई। तीसरा, दो लाख से अधिक के बैंक उधार पर ब्याज दर पूर्णतया अनियंत्रित कर दी गई। चौथा, शहरी सरकारी बैंकों को छोड़कर सभी सरकारी बैंकों की ब्याज दरें इस शर्त के साथ अनियंत्रित कर दी गई कि वे अपनी उधार दर 13 प्रतिशत के न्यूनतम स्तर पर बनाए रखेंगे।
तो आपने देखा कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जिन व्यवस्थाओं में सुधार लाया गया, ब्याज संबंधी व्यवस्थाओं में, उस पर कौन कौन से बिंदु को दृष्टिगत रखते हुए क्या क्या सुधार किए जा सके। अब हम देखें कि पूंजी की पर्याप्तता अनुपात जो है उसमें उसके क्षेत्र में क्या किया गया। तो यहाँ भी हमने देखा कि पूंजी पर्याप्तता अनुपात जो है उसमें व्यापारिक बैंक के जो मापदंड है उस पूंजी पर्याप्तता के लिए उसको जो भारत में कार्यरत जितने भी बैंक हैं उनके लिए प्रयास किया गया कि 8 प्रतिशत की पूंजी पर्याप्तता का जो मानक स्तर है कम से कम 8 प्रतिशत तक उसको लाना चाहिए और वो सभी बैंकों के लिए अनिवार्य कर दिया जाना चाहिए। अब अगर हम बात करें कि अन्य सुधार की, तो आइए इस पर बिंदुवार एक नज़र डालें कि कौन-कौन से अन्य सुधार इस प्रयास के अंतर्गत किए गए।
निजी क्षेत्रीय बैंक के संबंध में नए दिशा निर्देश इस प्रकार थे। पहला, बैंक की प्रारंभिक चुकता पूंजी को न्यूनतम 100 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 200 करोड़ रुपए किया गया। दूसरा, कारोबार आरंभ करने के तीन वर्षों के अंदर चुकता पूंजी को 300 करोड़ रुपए करने की अनिवार्यता।
तीसरा, बैंक के चुकता पूंजी में प्रवर्तकों का योगदान पूर्ववत न्यूनतम 40 प्रतिशत तथा शेष भाग सार्वजनिक निर्गम के तथा शेष भाग सार्वजनिक निर्गमन के ज़रिए एकत्रित करने का निर्देश। चौथा, बड़े औद्योगिक घरानों द्वारा सीधे ही किसी बैंक का प्रवर्तन करने पर रोक। पांचवा, सुदृढ़ आर्थिक स्थिति वाली गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को बैंक में रूपांतरित होने की अनुमति। किंतु यह अनुमति केवल उन गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों को जिनका पूंजी पर्याप्तता मानक न्यूनतम 12 प्रतिशत हो किया गया।
तो आपने देखा कि बैंकिंग व्यवस्था में 90 के दशक में बहुत सारी समितियों की स्थापना के साथ साथ सरकारी क्षेत्र के जो बैंक थे उनमें बहुत सारे सुधार के लिए सुझाव प्रस्तुत किए गए और बहुत सारे सुधार आए भी। अब एक नज़र डालें निजी क्षेत्र के बैंकों पर कि निजी क्षेत्र के बैंकों के संबंध में कौन-कौन से कदम उठाए गए, उनमें क्या परिवर्तन आया, क्या सुधार आए। तो अगर हम बात करें निजी क्षेत्र के बैंकों की तो इनको एक नए दिशा निर्देश, इनके क्रियान्वयन के लिए कुछ नए दिशा निर्देश दिए गए, जिसके अंतर्गत 22 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को पहली बार भारतीय रिजर्व बैंक ने जो निजी क्षेत्र के नए बैंक थे उनको लाइसेंस जारी करने का निर्देश दिया। दूसरा इस संबंध में प्रयास किया गया कि इसके अधीन 10 बैंक जो हैं उनको जब ये वाली कार्यप्रणाली प्रारंभ की गई तो इसी व्यवस्था के अधीन 10 निजी बैंकों को लाइसेंस भी दिया गया और साथ ही साथ भारतीय रिजर्व बैंक ने 3 जनवरी 2001 को जो निजी क्षेत्र के जो बैंक थे वहां पर नए बैंकों की स्थापना के पुनर्निर्देश भी जारी किए। तो आपने देखा कि किस प्रकार पूरी बैंकिंग व्यवस्था में सुधार लाने के लिए विभिन्न समितियों का गठन किया गया। सभी समितियों का जो फोकस था वो कुल मिलाकर पूरी की पूरी बैंकिंग व्यवस्था में सुधार लाना था, उनकी कार्य प्रणाली में सुधार लाना था। दूसरी बात कि सभी समितियों ने आधुनिकीकरण पर बल दिया, कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों के प्रयोग पर बल दिया, जिससे ग्राहकों को सुविधा कुछ मुहैया कराई जा सके, बैंकिंग के जो कार्य हैं उनको शीघ्रता से पूर्ण किया जा सके। तो लगातार ये जो समितियां थीं उन्होंने अपने सुझाव प्रस्तुत किए, जो महत्वपूर्ण सुझाव लगे उनको सरकार ने अपनाए भी, उस दिशा में बहुत सारे कदम उठाए, बहुत सारे प्रयास किए, बहुत सारी सफलताएं भी हासिल हुई जो जो सुझाव दिए गए थे उनको अपनाने के बाद। हालांकि पहले की बैंकिंग व्यवस्था और अब की बैंकिंग व्यवस्था को अगर हम कंपेयर करके देखें तो आप खुद भी व्यवहारिक रूप से अनुभव करते होंगे कि अब बैंकिंग व्यवस्था में काफ़ी सुधार आ गया है। अगर हम सार्वजनिक और निजी क्षेत्र को कंपेयर करके देखें तो कहीं ना कहीं एक प्रतिस्पर्धा और कंपटीशन की एक ऐसी स्थिति निर्मित हो गई कि बैंकिंग व्यवस्था में जो सुधार था वो अपने आप धीरे-धीरे दिखाई देने लगा। तो पूरी की पूरी बैंकिंग व्यवस्था के सुधार के बारे में हमने जाना कि किन-किन समितियों के सुझाव के द्वारा धीरे-धीरे करके बैंकिंग व्यवस्था में सुधार आया।